नमस्कार, मैं रेणुका। तो आप सबका मेरे YouTube चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो अगर आप रोज़ रोज़ एक जैसा नाश्ता खा के बोर हो गए हो तो आज मैं आपको एक अलग तरीके का बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता बना के दिखाने वाली हूँ, जो आपने पहले कभी नहीं बनाया होगा। तो देर किस बात के, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो ये रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले हमें इसका डो बनाना है। तो उसके लिए हमें एक बाउल लेना है और इसमें हमें एक कप गेहूँ का आटा डालना है। तो आप यहाँ गेहूँ आटे की जगह मैदे का भी इस्तेमाल कर सकते हो। फिर हमें इसमें स्वाद अनुसार नमक डालना है। फिर हमें इसमें दो चम्मच तेल डालना है। तो मैंने यहाँ ठंडा तेल लिया है। फिर हमें इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है और इस आटे को गूंद लेना है। फिर आटे को गूंदने के बाद अभी हमें इस आटे को पाँच मिनट तक के लिए ऐसे ही भिगने के लिए रख देना है। तो तब तक हम इस रेसिपी के लिए स्टफिंग बनाते हैं। तो उसके लिए हमें गैस पे एक बर्तन रखना है और इसमें हमें दो चम्मच तेल डालना है। फिर तेल गर्म होने के बाद हमें इसमें एक बारीक कट किया हुआ प्याज डालना है और प्याज को अच्छी तरह से फ्राई करना है। फिर हमें इसमें एक बारीक कट किया हुआ टमाटो डालना है और टमाटो को भी अच्छी तरह से फ्राई करना है। फिर हमें इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालनी है। फिर हमें इसमें एक चम्मच गरम मसाला पाउडर डालना है। फिर हमें इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर डालनी है और फिर से इन सारे इंग्रेडिएंट्स को मिक्स करना है। फिर उसके बाद अभी हमें इसमें स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर डालनी है। तो आप यहाँ हरी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हो। फिर उसके बाद मैंने यहाँ एक कप पिसा हुआ फूलगोभी लिया है। फिर हमें इसमें दो चम्मच बेसन डालना है। तो आप यहाँ और कोई भी दूसरी सब्जी का इस्तेमाल कर सकते हो। फिर हमें इसमें स्वाद अनुसार नमक डालना है। फिर हमें इसमें आधा कप बारीक कट हुए हरी धनिया डालनी है और फिर से इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स करना है और इस स्टफिंग के लिए दो मिनट तक के लिए अभी हमें पका लेना है। तो अभी यहाँ दो मिनट हो चुके हैं और ये स्टफिंग अभी बन चुकी है। फिर हमें गूंदा हुआ आटा लेना है और इस आटे के गोले बनाने हैं। तो यहाँ मैंने इस साइज़ में यहाँ गोले बना लिए हैं। फिर ये रेसिपी बनाने के लिए मैंने यहाँ तलने का झारा लिया है। फिर उसके बाद अभी मैं इसके ऊपर इस रेसिपी पे डिज़ाइन बनाने वाली हूँ। तो इस तरह से हमें इसके ऊपर एक गोला रख के डिज़ाइन बनानी है। फिर हमें इसके ऊपर स्टफिंग भरनी है। तो आप अपने पसंद से दूसरे कौन से भी अलग डिज़ाइन में ये रेसिपी बना सकते हो। तो इसी तरह ही अभी हमें ये सारे पीसेस बना लेने हैं। तो आप इन रेसिपी को गुजिया भी कह सकते हो। फिर उसके बाद अभी हमें इन गुजियों को तलना है। तो उसके लिए मैंने गैस पे तेल रख दिया है। तो अभी हमें इस रेसिपी को दोनों तरफ से अच्छी तरह से ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। तो आप इसी तरह ये रेसिपी बना के सॉस के साथ नाश्ते में सर्व कर सकते हो। तो आज के वीडियो में इतना ही। तो फिर से मिलते हैं और एक नए वीडियो में और एक नई टेस्टी रेसिपी के साथ। तो thanks friends watching my video.